हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं Visual Basic में कॉमन डायलॉग कंट्रोल के बारे में, कॉमन डायलॉग कंट्रोल के बारे में। <clears throat> तो आइए डिस्कस करते हैं हम कि आखिर कॉमन डायलॉग कंट्रोल का हमारा क्या रोल होता है Visual Basic में। So the common dialogues are all parts of one control, the common the common dialog control. यानी कॉमन डायलॉग्स जो होते हैं हमारे, उसमें हमारे सारे पार्ट्स जो होते हैं वह एक कंट्रोल, एक कंट्रोल के लिए होते हैं, जिसको हम कॉमन डायलॉग कंट्रोल बोलते हैं। Then you you add that control to program with a Visual Basic project component menu item. ठीक है, आप जो है इसको इजीली ऐड कर सकते हो with the help of project component menu item. इसको हम अभी ब्रीफली डिस्कस करेंगे with the help of steps. Then click the control tabs in the component box and open that open and select the entry labelled Microsoft common dialog control. The click on OK to close the component box. यानी कि फर्स्टली क्या होता है कि हमें क्लिक करना होता है कंपोनेंट मेन्यू आइटम पर। Then uh, हम uh, अगर बात करें सिंपली तो हम जो अपना टूल बॉक्स जो होता है, टूल बॉक्स पर हम राइट क्लिक करते हैं, then हमारा कंपोनेंट का ऑप्शन हमें इस तरीके से अवेलेबल हो जाता है। कंपोनेंट्स का ऑप्शन था, उस पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास कंपोनेंट विंडो ओपन होकर आ जाती है, जिसमें कि हम क्या करते हैं, you add a click the control tab, हम कंट्रोल टैब पर क्लिक करते हैं in the component box that open and select the entry labelled Microsoft dialog control. ठीक है, तो जिसके थ्रू क्या होता है हमारे पास ये एक हम सर्च करते हैं ऑप्शन को, जिसमें हमारा common Microsoft common dialog control हमें मिलता है। Then उसके बाद हम उसको सेलेक्ट करने के बाद ओके क्लिक कर देते हैं और कंपोनेंट बॉक्स को क्लोज कर देते हैं with the help of close button. तो you add a common dialog control to a form in the usual way. तो आपका पास क्या होता है कि जो कॉमन डायलॉग कंट्रोल होता है वो आपके फॉर्म में ऐड हो जाता है in the tool box. You use the control action property to display a dialog box. फिर आप उसको टूल बॉक्स में एज अ कंट्रोल यूज़ कर सकते हैं। अब आप ये देखते हैं कुछ हमारे पास स्टेप्स दे रखे हैं कि there are some methods of dialog box, यानी कि हमारे पास कुछ मेथड हैं डायलॉग बॉक्सेस के। Then first option की अगर हम बात करें तो शो ओपन, शो ओपन की हेल्प से हम क्या करते हैं, डायलॉग बॉक्स को ओपन करते हैं। Then show shape की हेल्प से हम क्या करते हैं, शो शेप हमारे पास जो मेथड होता है उसकी हेल्प से हमारे पास सेव डायलॉग बॉक्स जो होता है वो हमारे पास शो हो जाता है। शो कलर की हेल्प से हम क्या करते हैं कि हमारे पास कलर डायलॉग बॉक्स जो होता है वह शो हो जाता है, हमारा डिस्प्ले हो जाता है। शो फॉन्ट की अगर हम बात करें तो शो फॉन्ट की हेल्प से हमारे पास फॉन्ट डायलॉग बॉक्स जो होता है वह ओपन हो जाता है। Then show printer, show print और प्रिंट ऑप्शन डायलॉग बॉक्स, यानी कि या तो हम अगर इसको ओपन करते हैं तो हमारे सिस्टम में जो भी अवेलेबल होगा, यानी कि प्रिंट डायलॉग बॉक्स अवेलेबल है तो प्रिंट डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, नहीं तो print option dialog box open हो जाता है। शो हेल्प के ऑप्शन से क्या होता है हमारे पास, invokes the window helps engine, यानी कि विंडो हेल्प्स इंजन जो होता है ऑनलाइन और ऑफलाइन वो हमारे पास डिस्प्ले हो जाता है। तो आइए इन सब जो हमारे मेथड्स हैं इनको हम ब्रीफ में with the help of some steps हम देखते हैं। अभी हम इन स्टेप्स को थोड़ा ब्रीफली रिमाइंड करते हैं कि how to make and use of common dialog box in Visual Basic, यानी कि Visual Basic में हम किस तरीके से कॉमन डायलॉग बॉक्सेस जो होते हैं उनको हम बना इम्प्लीमेंट करते हैं और उनको हम पहले तो डेवलप करते हैं और फिर उनको यूज़ करते हैं। सो to make और use the common dialog box in Visual Basic follow these step. अगर आपको common dialog box Visual Basic में बनाना है तो आपको ये स्टेप्स फॉलो करने होते हैं। Firstly right click on the tool box, आपको क्या करना होता है, फर्स्टली टूल बॉक्स जो होता है उस पर राइट क्लिक करना होता है and selected select component from the given option, और गिवन ऑप्शन जो आपके पास अवेलेबल होते हैं राइट क्लिक करने पर उसमें आपको कंपोनेंट को सेलेक्ट करना होता है। After selecting the component option, जैसे ही आप कंपोनेंट ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं the add component window will open, यानी कि आपके पास एक कंपोनेंट बॉक्स ओपन हो जाता है जिसमें क्या करना होता है, आपको कंट्रोल टैब पर क्लिक करते हैं जैसे ही आप, तो वैसे ही आपके सामने एक लिस्ट व्यू हो जाती है जिसमें काफ़ी सारे हमारे कंपोनेंट्स को ऐड करने के लिए कंपोनेंट्स दे रखे होते हैं। तो वहाँ पर हम सर्च करते हैं, now search and select the Microsoft common dialog box option. तो हम सर्च करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट लिखते हैं, तो माइक्रोसॉफ्ट तो हमारे पास के जितने भी डायलॉग बॉक्स होते हैं वो अवेलेबल हो जाते हैं। तो हम उनमें से सेलेक्ट करते हैं Microsoft common dialog box. Then हम उसको सेलेक्ट करने के बाद वहाँ पर क्लिक करते हैं। वहाँ पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद बॉटम साइड में हमारा होता है अप्लाई बटन, then हम उस पर क्लिक करते हैं। Then apply button पर क्लिक करने के बाद वह अप्लाई हो जाता है। Then हम जैसे ही क्लोज बटन पर क्लिक करते हैं तो वो कंपोनेंट जो होता है, then the new component will show in the tool box. तो वह कंपोनेंट जो होता है वह हमारे टूल बॉक्स में ऐड हो जाता है। Then drag it to use in the form. फिर हम क्या करते हैं, उसको कंट्रोल को कॉमन डायलॉग कंट्रोल जो होता है उसको हम ड्रैग करके अपने फॉर्म पर ड्रॉप कर देते हैं। And select some command button to show the appropriate common dialog boxes. फिर हम क्या करते हैं कि कुछ कमांड बटन अपने फॉर्म्स पर उसके साथ लेकर उसकी प्रॉपर वर्किंग को डिफाइन करते हैं। यानी कि हम जो कंपोनेंट ऐड कर रहे हैं यहाँ पर कॉमन डायलॉग का, उसकी हेल्प से क्या होगा, हम जहाँ जहाँ भी डीएलजी या डायलॉग लिखेंगे तो वह उस पर्टिकुलर डायलॉग बॉक्स को ओपन कर देगा। यानी कि वह एक तरीके से हमारे लिए डिक्शनरी का काम करेगा कि उसको हम जो भी टास्क देंगे वो उसको वर्किंग सर्च करके उसको हमें शो या डिस्प्ले कर देगा। आइए देखते हैं।
देखिए ये हमारे पास इस तरीके से फॉर्म है। ये फॉर्म होता है हमारा, फॉर्म में आप देख रहे होंगे ये हमारा जो हमने न्यू कंपोनेंट ऐड करा था वो हमारे पास न्यू कंपोनेंट इस तरीके से आ जाता है। फिर यहाँ पर हम कुछ कमांड बटन लिए हुए हैं हमने, आप देखें ओपन कमांड, एक हमने कमांड बटन लिया जिसको हमने क्या करा, कैप्शन की प्रॉपर्टी में जाके उसका नेम दे दिया हमने ओपन, यानी कमांड बटन में जो कैप्शन की प्रॉपर्टी होती है वो उसकी प्रॉपर्टी विंडो में मिलती है। Then हमने कमांड बटन, ये हमारा हो गया कमांड बटन वन, ये हमारा हो गया कमांड बटन टू फॉन्ट, इसको भी हमने कैप्शन प्रॉपर्टी में जाके फॉन्ट इसका नेम दे दिया। Then third command button लिया हमने प्रिंट नेम से, then इसका भी हमने क्या करा, कैप्शन प्रॉपर्टी में जाके इसका नेम चेंज कर दिया प्रिंट। Then colour, एक कमांड बटन फोर है हमारा colour, then command button five है हमारा सेव। ये हमें इसलिए आपको बताना पड़ रहा है वर्बली के कमांड बटन की नंबरिंग one two three four five कि आपको कोडिंग जो है वह इजीली समझ में आ जाए। तो आइए डिस्कस करते हैं इसकी कोडिंग के बारे में। अब देखिए हम अगर कमांड बटन फर्स्टली हम क्या करते हैं, कमांड बटन वन की बात करें तो हमारा कमांड बटन वन है, उसको हमने कैप्शन क्या ले रखा है ओपन, ठीक। तो जब भी हम इस बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो सी डी वन यानी कि डायलॉग बॉक्स वन है डॉट शो ओपन यानी कि शो ओपन हमारा हो जाएगा। यानी कि जैसे ही हम ओपन पर क्लिक करेंगे तो जिस तरीके से आपने देखा होगा कि जब आपने फ़ाइल को ओपन करते हैं, किसी भी सेव फाइल को ओपन करते हैं तो एक हमारे पास गैलरी का ऑप्शन खुल के आ जाता है। उसी तरीके से हमारे पास ओपन डायलॉग बॉक्स का ओपन डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें कि हमारी जो सर्चिंग फाइल्स हैं या फिर हमारी जहाँ जहाँ ड्राइव्स हैं वो हमारी ड्राइव्स ओपन होकर आ जाएंगी। Then next होता है हमारा फॉन्ट। कमांड बटन टू की अगर हम बात करें तो फॉन्ट, फॉन्ट पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे यानी command two dot click, command two underscore click, इसकी हेल्प से क्या होगा, जैसे आपने देखा होगा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जैसे कि आपके पास फॉन्ट पेज ओपन होकर आ जाता है, जिसकी हेल्प से आप अपना font size, font style, font colour change कर सकते हैं। उसी तरीके से सेम आपके सामने यहाँ पर फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आ जाएगा with the help of show font method. Next one is print, यानी कि कमांड बटन थ्री की अगर हम बात करें तो आपके पास है प्रिंट के लिए। तो प्रिंट के लिए अगर हम बात करें तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर हमारे पास है private sub command three click C D one dot show printer, यानी कि प्रिंटर का जो डायलॉग बॉक्स है हमारे पास, प्रिंटर के ऑप्शंस का जो डायलॉग बॉक्स है हमारे पास वह ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें कि हमारे प्रिंटर की सेटिंग्स होती हैं। Then next one is colour. आप देखते होंगे पेंट में आप जिस तरीके से वर्क करते हैं या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आप जिस तरीके से वर्क करते हैं, तो आप जब कलर पर क्लिक करते हैं तो आपके पास एक ग्रिड्स के फॉर्म में कलर्स शो होने लगते हैं, ठीक। सेम एज आप जैसे ही कलर के आप कमांड बटन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके पास कमांड सॉरी कलर का जो डायलॉग बॉक्स होगा वह ओपन हो जाएगा। यानी कि इसकी हम बात करें तो यह है हमारा command button four. Then command button four click C D one dot show colour, यानी कि यहाँ पर आपके सामने कमांड बटन, ओ सॉरी, कलर का जो डायलॉग बॉक्स है वह आपके सामने ओपन हो जाएगा। Then next one is save. Save, save का क्या होगा कि private sub command five dot click C D one dot show save and sub. अब आप क्या किया, अगर पर्टिकुलर फाइल में आप जैसे देखते हैं ना कि आप किसी फाइल को सेव करते हैं तो आपके सामने ऑप्शन आ जाता है सेव, सेव एज, क्लोज। तो सेम एज आपके सामने क्या होगा, सेव का डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आ जाएगा। अभी मान लीजिए कि हमारे पास ये आपके सामने कमांड बटन है आ, कमांड नाम से। अब मान लीजिए कि यहाँ पर अगर हम इसको हेल्प, आपका एक मेथड था जिसमें आपने देख रखा होगा शो हेल्प, शो हेल्प, ठीक। तो अगर हम इसमें यहाँ पर इस तरीके से भी लिख सकते हैं इसको, private sub command six dot click C D one, C D one dot show, C D one dot C D one dot show help then end sub. तो इसकी हेल्प से क्या होगा कि आपका जो आप देखते होंगे, जैसे कि आप किसी भी, जैसे आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यूज़ कर रहे हैं या आप विजुअल स्टूडियो यूज़ कर रहे हैं, जैसे आप विजुअल स्टूडियो के अ, पर क्लिक करेंगे, हेल्प ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, तो अगर वो ऑफलाइन उसमें जितनी भी हेल्प्स अवेलेबल हैं वह आपके सामने ओपन हो जाएंगी। अदरवाइज़ आपके सामने अगर आपका नेट एक्टिवेट है तो आपके सामने ऑनलाइन जितनी भी हेल्प है वह अवेलेबल हो जाएगी, यानी कि आपके सामने हेल्प का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। सेम एज प्रोसीजर, आप जैसे इस कमांड बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमने नेम दे दिया हेल्प, यहाँ पर हमने नेम दे दिया हेल्प। तो जैसे हम हेल्प पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास हेल्प का जो डायलॉग बॉक्स होगा वह शो हो जाएगा। तो आज हमने जो डिस्कस करा वो हमने कॉमन डायलॉग कंट्रोल के बारे में डिस्कस करा, जिसमें हमने कि आज जो डिस्कस करा वे यह जितने भी हमारे पास मेथड्स थे उनको हमने ब्रीफली डिस्कस करा। सो I hope आज का लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। सो आज के लिए thank you very much, have a nice day.